हेलो, नमस्ते और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है कंपटीशन Community के यूट्यूब चैनल पर। और जैसे कि FTR-3.0 की सीरीज जो चल रही थी उसमें हम, अ, गणितीय योग्यता के तीसरे भाग के साथ एक बार फिर से आपके सामने हाजिर है। तो देखिए, आज का हमारा जो विषय होने वाला है वो है चाल, समय, दूरी, रेलगाड़ी संबंधी प्रश्न देखेंगे, नाव एवं धारा, कार्य एवं समय, नल और टंकी, आयु संबंधी प्रश्न। ठीक है, तो इन सभी टॉपिक्स से हम आज का वीडियो जो है वो लेकर आए हैं। तो आइए अपना नोटबुक और पेन ले लीजिए, मेरे साथ बने रहिए शुरू से आखिरी तक, बहुत कुछ नया आप सीखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ पर आपके सामने, आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। जब एक छात्र 5 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से अपने स्कूल जाता है तो वह 15 मिनट पहले अपने स्कूल पहुंचता है, और 3 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से अगर वो स्कूल जाता है तो 9 मिनट देरी से पहुंचता है। तदनुसार उसके घर और स्कूल के बीच की दूरी क्या है। देखिए, कभी भी कोई व्यक्ति दो स्थानों के बीच में चल रहा है, जैसे कि ये उसका घर है, ये उसका घर हो गया और ये उसका स्कूल हो गया। तो अगर हम यहाँ पर देख रहे हैं घर और स्कूल की बात हम कर रहे हैं, तो घर और स्कूल के बीच की जो दूरी होती है वो समान होती है। तो अगर हम यहाँ से देखें, एक पहली बात तो हमें पता होनी चाहिए कि गति जो होती है वो होती है speed is equal to distance upon time, यानी दूरी बटे समय जो होती है ये गति होती है। दूसरी बात हमें ये पता होनी चाहिए कि अगर दूरी समान हो गई, इस दूरी को अगर हम समान कर देते हैं तो गति जो होती है वो समय का व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब जो एस वन एस टू यानी कि पहले वाली गति और दूसरे वाली गति का जो अनुपात होगा वो समय का जो गन-, अनुपात होगा उसमें उल्टा हो जाएगा। व्युत्क्रमानुपाती का मतलब यही होता है। तो S one ratio S two जो होगा ये T two ratio T one हो जाएगा। तो आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। पहले जब छात्र जा रहा था तो 5 किलोमीटर प्रति घंटे से जा रहा था, मतलब पहले वाला जो उसकी गति है और दूसरे वाली जो गति है एस टू, ये 5 है पहले वाली, और दूसरे में ये 3 किलोमीटर प्रति घंटे से जाता है, मतलब ये उसका अनुपात हो गया गति का। तो अगर हम यहाँ पर समय का अनुपात निकाले, T one ratio T two निकाले, तो आप एक बात जानते हैं कि यहाँ पर जो अनुपात होता है वो उल्टा हो जाता है, क्योंकि ये उसका व्युत्क्रमानुपाती है, मतलब यहाँ पर तीन अनुपात पांच हो जाएगा। अब देखिए सवाल में दिया हुआ है कि पहले जब वो 5 किलोमीटर प्रति घंटे से जा रहा था तो 15 मिनट पहले पहुंच रहा था, मतलब ये जो समय है ये 15 मिनट पहले पहुंचने वाला समय है, और ये जो समय है ये 9 मिनट देरी से पहुंचने वाला समय है, यानी यहां पर उसे 9 मिनट एक्स्ट्रा लग रहे होंगे। बात समझ में आई? अब अगर हम यहां पर अंतर देखें, इन दोनों समयों में जो अंतर आया वो 2 का अंतर आया, 2 यूनिट का, लेकिन यहां हम देखेंगे तो 15 मिनट पहले से 9 मिनट देरी, मतलब कुल जो इन दोनों में अंतर हो जाएगी वो 24 मिनट की हो जाएगी, मतलब ये 2 यूनिट बराबर हो गई 24 मिनट।
तो अगर एक यूनिट का वैल्यू निकालें तो एक यूनिट बराबर हो जाएगा 12 मिनट। अब हमें निकालना क्या था? हमें निकालना था कि तदनुसार घर और स्कूल के बीच की दूरी निकालनी। तो अगर गति बराबर दूरी बटा समय है तो दूरी बराबर हो जाएगी समय बटे गति। तो दूरी बराबर क्या हो जाएगी? एस टू, कोई भी एक ले लीजिए, गति किसी भी एक गति को ले लीजिए, जैसे कि मैंने एस टू ले लिया तो एस टू में मुझे टी टू गुणा करना है। तो अगर मैं स्पीड टू की बात करूं तो यह है तीन किलोमीटर प्रति घंटे, और समय की बात करूं तो यहां तो पांच दिया हुआ है, लेकिन हमें पता चल गया कि एक बराबर बारह है तो पांच बराबर गुणे बारह कर लीजिए, साठ मिनट हो जाएगा। लेकिन देखिए अगर आपने इसको यहां पर तीन किलोमीटर प्रति घंटा लिया हुआ है तो इसे भी हमें साठ मिनट ना लेकर साठ घंटे ले, अ, मिनट को घंटे में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो साठ मिनट बटे साठ मिनट कर लीजिए तो ये हो जाएगा एक घंटा। मतलब जो दूरी है वो तीन किलोमीटर की दूरी है। बात समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है, पहला सवाल आशा करता हूं कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। रेशियो अप्रोच से हम इसको सॉल्व करेंगे। चलिए अगला सवाल देखते हैं। दूसरा सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। ये समय कार्य से हमने लिया हुआ है, इसको देखिए। एक, एक किसी कार्य को छह दिन में पूरा करता है, ठीक है, जबकि बी उसी कार्य को बारह दिनों में पूरा कर सकता है। यदि वे एक साथ काम करते हैं और इसे पूरा करते हैं तो ए द्वारा किए गए कार्य का भाग क्या है। देखिए बात समझिए, जब भी हम यहां पर दोनों मिलकर कार्य कर रहे हैं, दोनों मिलकर कार्य कर रहे हैं, तो इनकी जो कार्य कुशलता का अनुपात होता है उसी अनुपात में कार्य भी होता है। तो देखिए सबसे पहली बात तो हमें पता होनी चाहिए कि कार्य बराबर जो वर्क होता है, कार्य बराबर क्या होता है, इनकी कार्य कुशलता गुणे समय होती है, ठीक है। तो अगर हम मान लेते हैं कि कार्य जो है ये कांस्टेंट है, यानी कि ये आ, समान है, तो हमारी जो कार्य कुशलता है और जो समय होता है ये वर्क बटे यानी कि कार्य बटे समय हो जाता है। तो अगर हम इसको कांस्टेंट मान रहे हैं यानी कि ये समान है, इसका मतलब आपकी जो कार्य कुशलता है ये समय का व्युत्क्रमानुपाती हो जाता है। मतलब जो समय का अनुपात है टी वन अनुपात टी टू जो होगा ये आपका उल्टा हो जाएगा, E two ratio E one हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा ये। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो अब देखिए हमको यहां पर दिया हुआ है कि ए जो है, जो ए समय ले रहा है और जो बी समय ले रहा है, इसमें देखिए ए को छह दिन लगते हैं और बी को बारह दिन लगते हैं। तो अगर हम यहां पर अनुपात निकालेंगे तो ये कट जाएगा एक अनुपात दो में। तो अगर हम कार्य कुशलता की बात करें ए की और बी की, जाहिर सी बात है ये उल्टा हो जाना चाहिए दो अनुपात एक, क्योंकि ये व्युत्क्रमुना व्युत्क्रमानुपाती होते हैं एक दूसरे के। तो अगर यहां पर ये उनका अनुपात है तो जो वर्क होगा, कार्य का जो होगा, ए ने कितना कार्य किया यही हमें निकालना था। तो देखिए ए जो है दो कार्य करेगा और कुल कार्य हो जाएगा दो प्लस एक, तो तीन में से दो कार्य जो है वो ए करेगा, क्योंकि देखिए दोनों साथ मिलकर कार्य कर रहे हैं, मतलब जितने समय के लिए ए करेगा उतने समय के लिए आपका बी भी कार्य कर रहा है। तो डायरेक्ट जो इनकी कार्य कुशलता है उसी अनुपात में कार्य भी होगा। तो दो कार्य करेगा ए तीन में से। आशा करता हूं ये दूसरा सवाल आपको समझ में आया होगा। तीसरा सवाल देखते हैं, आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, इसको हल करने की कोशिश करेंगे। ए चार घंटे काम करता, कर सकता है, चार घंटे में कार्य कर सकता है, बी और सी साथ में तीन घंटे में और ए और सी साथ में दो घंटे में कार्य कर सकते हैं। तो बी अकेले कितने समय में कार्य करेगा? तो पहली बात तो हमें जो पता होनी चाहिए वो यही है कि कार्य बराबर कार्य कुशलता इंटू समय होता है। तो ए की अगर हम बात करें और यहां पर हम लिखेंगे समय, तो ये जो समय है ये घंटों में लिखा हुआ है। तो ए को जो समय लगना है वो है चार घंटे। फिर दूसरी बात बोल रहा है तीन घंटे लगते हैं जब बी और सी साथ मिलकर कार्य करते हैं, तो हम बी प्लस सी यहां पर लिख लेते हैं, तो यहां पर तीन घंटे। और आखिर में दिया हुआ है दो घंटे जब ए और सी मिलकर कार्य करते हैं, तो यहां पर लिख लेते हैं ए प्लस सी जो है ये दो घंटे लगाते हैं। तो अगर हम कार्य की बात करें तो कार्य जो होता है वो इनका लघुत्तम समापवर्त्य हम लेते हैं, ठीक है। इन तीनों का, संख्याओं का आप लघुत्तम समापवर्त्य ले लीजिए, चार तीन और दो का बारह होता है लघुत्तम समापवर्त्य। तो अब हम क्या करेंगे, यहां पर एफिशिएंसी यानी कि इनकी कार्य कुशलता निकालेंगे। और एफिशिएंसी होता है, देखिए ये वर्क है बराबर कार्य कुशलता गुणे समय है, तो कार्य कुशलता जो होगी ये हो जाएगी कार्य बटे समय, ठीक है। तो अगर हम यहां से कार्य बटे समय करते जाएं तो एक ही कार्य कुशलता है तीन यूनिट। इसका मतलब यही है कि एक, एक, एक घंटे में तीन यूनिट काम कर रहा है, और बी और सी मिलकर जब काम करेंगे तो इसको तीन बटा कर दीजिए, तो बी प्लस सी मिलकर एक घंटे में चार यूनिट काम कर रहे हैं। और ए और सी को जब हम यहाँ पर बारह से दो को विभाजित करेंगे तो छह यूनिट आएगा, मतलब ए और सी मिलकर यहाँ पर छह यूनिट कार्य कर रहे हैं। इतना आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन हमें निकालना था बी का समय, तो देखिए टाइम जो होता है बी का वो हो जाएगा कार्य बटे बी की कार्य कुशलता। तो अब हमें बी निकालना है। देखिए बी निकालने का डायरेक्ट तरीका तो नहीं है, लेकिन मुझे यहां पर दिखा, दिखाई दे रहा है कि ए बराबर तीन है, तो इस ए बराबर तीन को यहां डाल देते हैं, तो यहां पर तीन आ गया तो सी बराबर तीन हो गया, क्योंकि तीन यहां जाएगा माइनस हो जाएगा। अब अगर सी बराबर तीन है तो सी को यहां पर डाल देते हैं, और जैसे ही सी को आप तीन यहां डालोगे तो तीन इधर जाके माइनस होगा तो बी बराबर हो जाएगा एक। इसका मतलब बी एक घंटे में एक कार्य करता है, सी एक घंटे में तीन कार्य करता है, ए एक घंटे में तीन कार्य करता है। ये इनकी कार्यकुशलता आ गई। अब कार्यकुशलता आने पर हमें यह पता है कि कार्य तो हमें बारह करने थे और एक घंटे में बी एक ही कार्य कर पा रहा है, तो जो समय लगेगा वो हो जाएगा बारह घंटे का। तो इसका मतलब बी को बारह घंटे लगने हैं। तीसरे सवाल का सी उत्तर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, इसको सॉल्व करेंगे। देखिए क्या दिया हुआ है, दो पाइप ए और बी क्रमशः अठारह घंटे और छह घंटे में एक टैंक को भरते हैं। यदि दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाता है तो टैंक भरने में कितना समय लगेगा। तो देखिए पिछले वाले सवाल में जो हमारा कार्य था उस कार्य के जगह आ जाएगा आयतन, जो हमारी कार्य कुशलता थी उसके जगह आ जाएगी पाइप की दक्षता। तो यहाँ पर ये आयतन हो गया वॉल्यूम, और ये दक्षता यानी कि एफिशिएंसी ही होती है, और जो समय है वो टी हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा जो अप्रोच है वो वैसा ही रहेगा, ए और बी बारह अट्ठारह घंटे और छह घंटे लगाते हैं, तो हम यहाँ पर लिखेंगे समय।
ठीक है, घंटों में हम लिखेंगे इसको कि ए और बी 18 घंटे और 6 घंटे लगाते हैं। फिर हम लिखेंगे दूसरे कॉलम में आयतन। आयतन जो है भाई ये होता है 18, हम ले लेंगे इसको लघुत्तम समापवर्त्य इन दोनों का, तो इन दोनों का लघुत्तम समापवर्त्य तो 18 ही होता है। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहां पर लिखेंगे इसकी एफिशिएंसी, यानी कि पाइप की दक्षता, जो कि होता है वॉल्यूम बटे समय, मतलब एक समय में एक घंटे में कितना कितना पानी ये लोग टंकी में भर रहे हैं। तो देखिए इसको वॉल्यूम बटे टाइम लिखा है तो 18 बटे 18, मतलब एक घंटे में एक यूनिट वॉल्यूम भरता है ए। और बी की अगर बात करते हैं तो बी जो है एक घंटे में 3 यूनिट भरता है। तो अगर हमें ये निकालना था कि दोनों मिलकर कितना समय लगा रहे हैं, तो टाइम जो हमें निकालना था ए बी का कुल टाइम निकालना था कि दोनों मिलकर जब समय आ, काम करेंगे तब कितना समय लगेगा। तो ये होती है वॉल्यूम बटे इनकी दक्षता, जो कि हो जाएगी ए प्लस बी। देखिए दक्षता में आप प्लस चाहे माइनस कर सकते हैं, लेकिन समय में प्लस माइनस नहीं कर सकते। समय निकालने के लिए आपको दोनों का कंबाइंड दक्षता पता होनी चाहिए और आयतन बटे उनकी दक्षता जो होगी वहां से आपका समय निकल के आ जाएगा। तो देखिए दोनों मिलकर जब कार्य कर रहे हैं ए प्लस बी, तो यहां पर 4 यूनिट ये लोग एक घंटे में भरेंगे टंकी में, और यहां पर 18 का वॉल्यूम है, मतलब अट्ठारह बटे चार आ गया, जो कि हो जाएगा 4.5, यानी कि इसको 4.5 घंटे भी हम लिख सकते हैं, 4.5 घंटे। ठीक है, 4.5 घंटे में जो है यानी ए उत्तर हो जाएगा इस सवाल का। ठीक है, आशा करता हूं कि ये सवाल आपका समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ेंगे, अगला सवाल देखते हैं। तो आइए पांचवें नंबर के सवाल को देखते हैं, क्या है, हल करने की कोशिश करते हैं। दो पाइप है ए और बी, क्रमशः 6 घंटे और 4 घंटे में एक टैंक को भर सकते हैं। यदि वे 1 घंटा छोड़कर 1 घंटे खोले जाते हैं और पाइप ए को पहले घंटे खोला जाता है तो कितने घंटों में टैंक भरा जाएगा। मतलब बारी-बारी से पहले घंटे में ए आएगा, दूसरे घंटे में बी को खोला जाएगा, तीसरे घंटे में फिर ए को खोला जाएगा। इस तरह से अगर टंकी को भरा जाए तो टोटल कितना समय लगेगा। देखिए हमें तो एक बात पता है भाई कि आयतन बराबर होती है पाइप की दक्षता गुणे समय। तो अगर हम समय की बात करें तो पहला ए है और दूसरा बी है, तो घंटों में यहाँ जो समय दिया हुआ है हमें कि पहले ए को जो है वो 6 घंटे लगते हैं, बी को 4 घंटे लगते हैं। आप जानते हैं 6 और 4 का एलसीएम होता है 12, तो इसको हम आयतन मान लेंगे। तो इनकी जो दक्षता होती है वो होती है आयतन बटे समय। तो 12 बटे 6 करोगे तो यहाँ 2 आ जाएगा, 12 बटे 4 करोगे तो यहाँ पे 3 आ जाएगा। मतलब ये हो गई ए की दक्षता और ये हो गई बी की दक्षता। तो अगर हम देखें तो पहले घंटे में ए कार्य करेगा और पहले घंटे में ए कार्य करने का मतलब है कि 2 वॉल्यूम ये फिल करके चला जाएगा। दूसरे घंटे में बी आएगा तो बी यहां पर 3 वॉल्यूम फिल कर देगा, तो ये 5 हो गया। तीसरे घंटे में फिर से ए आएगा और ए यहां पर 2 यूनिट फिल करेगा क्योंकि प्रति घंटे ए जो है 2 यूनिट टंकी में भरता है। तो इसके बाद फिर आएगा चौथा घंटा जिसमें कि फिर से आपका बी आने वाला है और बी 3 यूनिट यहां पे फिल करेगा।
तो यहां तक हमारा 10 यूनिट फिल हो चुका है। अब ये पांचवें घंटे में फिर से ए आने वाला है और ए यहां पर दो घंटे दो यूनिट फिल करेगा और इसमें जब दो जोड़ा जाएगा तो 12 यूनिट जो है हमारे वॉल्यूम के बराबर आ गए। तो एक, दो, तीन, चार और पांचवें घंटे में जो है हमारा जो पूरा का पूरा टंकी है वो भर जाएगा, क्योंकि हमें यहाँ पर 12 यूनिट वॉल्यूम फिल करना था जो कि हमारा माना हुआ वैल्यू है। और समय जो लगेगा ये हमारा समय है घंटों में, पांच घंटे लग जाएंगे इस टंकी को भरने में। आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहां पर आए हुए कार्य कुशलता के ऊपर निर्धारित ये सवाल है। देखिए ए बी के अपेक्षा दुगना दक्ष है, मतलब उसकी कार्य क्षमता जो है, कार्य कुशलता जो है उसकी दुगनी है ए की। यदि वे एक साथ काम करते हैं तो वे 18 दिनों में कार्य को पूरा कर सकते हैं। यदि ए अकेले काम करता है तो वह कितने दिनों में कार्य पूरा कर पाएगा। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कार्य बराबर होता है कार्य कुशलता गुणे समय, मतलब वर्क बराबर क्या है, एफिशिएंसी गुना टाइम, इस तरह से हम लिखते हैं। अब यहाँ पर हमें अगर टाइम पहले कॉलम में हमें लिखना है, समय हम पहले कॉलम में लिखते हैं, फिर वर्क यहाँ लिखते हैं और एफिशिएंसी यहाँ आखिरी में लिखते हैं। तो हमें दिया हुआ है ए जो है वो बी के अपेक्षा दुगना दक्ष है। कहने का मतलब अगर यहाँ पर ए एक दिन में, बी एक दिन में एक कार्य कर रहा है तो ए जो है उसके दुगना दक्ष है, मतलब बी अगर एक दिन में एक कार्य कर रहा है तो ए एक दिन में दो कार्य करेगा। अब हमें समय दिया हुआ था, लेकिन समय दिया था ए प्लस बी का, ए प्लस बी का यानी दोनों मिलकर जब कार्य करेंगे तो एक दिन में तीन कार्य हो जाएगा। बात समझ में आई। और यहां पर हमें समय दिया हुआ था जब दोनों मिलकर कार्य करते हैं तो 18 दिन लगते हैं। कितने दिन लगते हैं? 18 दिन लगते हैं। तो अब देखिए हम इसमें क्या करने वाले हैं। देखिए हमको यहां दिया हुआ था 18 दिन और हमने दक्षता निकाल दी कि दोनों मिलकर जब कार्य कर रहे हैं तो यहाँ पर तीन कार्य हो रहा है। अब हमें एक बात पता है भाई कि कार्य बराबर होता है कार्य कुशलता गुणे समय। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को गुणा कर देते हैं। 18 और 3 को गुणा करेंगे तो आप जानते हैं चौवन आ जाएगा, मतलब चौवन यूनिट कार्य हमें करना है, जिसमें से ए एक दिन में दो कार्य कर रहा है, हमें निकालना था तो वह कार्य करने में ए को कितना समय लगेगा। ए अकेले कार्य कर रहा है तो देखिए ए एक दिन में दो कार्य कर रहा है कि नहीं। और यहां पर हमें पता है कि चौवन कार्य करना है तो चौवन बटे दो कर लीजिए, चौवन बटे दो आप करेंगे तो ए का समय बताइए कितना आ जाएगा, सत्ताईस दिन, सत्ताईस दिन। बात समझ में आई। टाइम जो होगा, ए का जो समय होगा वो कार्य बटे ए की कुशलता होगी, जो कि होता है 54 यानी चौवन बटे ए की दक्षता दो की है, तो ये हो जाएंगे 27 दिन। ठीक है, यही चीज हमने वहां ग्राफिकली निकाला और ज्यादा आसान यही है कि आप इसको डायरेक्ट दो से विभाजित कर दीजिए, क्योंकि यहां पर दो गुने सत्ताईस कर लीजिए, यही आना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए समय दूरी से कुछ सवाल हम देखेंगे। यहाँ पर देखिए कुछ सवाल आए हुए हैं। एक ट्रेन है 12 मिनट में 10 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि इसकी गति को 5 किलोमीटर प्रति घंटे कम की जाए तो समान दूरी में तय की गई इसके द्वारा ली गए समय कितना होगा। तो देखिए सबसे पहली बात हमें पता है कि गति बराबर होती है समय दूरी बटे समय। और दूसरी बात हमें जो पता है कि समान दूरी में, समान दूरी में समय जो होता है और गति जो होती है ये एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। तो अगर S1 ratio S2 बन रहा है तो यहां पर उल्टा हो जाएगा, T2 ratio T1 हो जाएगा समय में। तो सबसे पहली बात, इससे हम शुरुआत करते हैं। हमें यह पता है कि एक ट्रेन है 12 मिनट में 10 किलोमीटर कवर कर रहा है, तो इसकी अगर हम गति की बात करें तो होता है दूरी, मतलब 12 मिनट में 10 किलोमीटर, तो 10 किलोमीटर बटे 12 मिनट, ये उसकी गति हो गई। लेकिन ये गति किसमें है, किलोमीटर प्रति मिनट में है। लेकिन हमें जो स्पीड चाहिए होती है वो हमेशा किलोमीटर प्रति घंटे की होती है, क्योंकि यहां पर भी आप देखेंगे तो किलोमीटर प्रति घंटे है, तो इसको भी हम किलोमीटर प्रति मिनट में ना रख के प्रति घंटे में जाएंगे। तो आप जानते हैं कि एक मिनट में एक बटे साठ घंटे होते हैं, तो यहां पर मैं क्या करूंगा, बटे में एक बटे साठ करूंगा, तो ये साठ गुना जो है ऊपर चला जाएगा। बारह से काटोगे तो पांच आएगा, मतलब पचास किलोमीटर आ गया प्रति घंटे। तो ये स्पीड S1 बन गई। अब देखिए ये पहला स्पीड है, दूसरा स्पीड क्या है हमारे पास, बिल्कुल है भाई, यहां पर इसकी गति को हम पांच किलोमीटर प्रति घंटे से कम कर रहे हैं। मतलब कम करने का मतलब पहले पचास थी, अब पचास में पांच किलोमीटर कम कर दीजिए तो आ जाएगा कितना, पैंतालीस आ जाएगा। तो देखिए क्या हम यहां पर समय का अनुपात निकाल सकते हैं T1 और T2 का? आपका जवाब होगा बिल्कुल निकाल सकते हैं भाई। हमको पता है समय और गति एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं, तो अगर इसको काट दिया जाए पांच से तो आ जाएगा दस अनुपात नौ, मतलब यहां हो जाएगा नौ अनुपात दस, ठीक है। अगर ये नौ अनुपात दस है तो देखिए पहले जो समय लग रहा था वो लग रहा था बारह मिनट, मतलब ये जो नौ है बराबर बारह मिनट के है। तो क्या हम इस दस मिनट की वैल्यू निकाल सकते हैं, दस का वैल्यू निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं भाई। अगर नौ बराबर है बारह मिनट, ठीक है बारह मिनट, तो अगर हमें दस का मान निकालना है तो ये हो जाएगा बारह बटे नौ, ये हो गया एक का मान गुणे दस। तो अगर हम इसे तीन से काटते हैं तो यहां पर चार बटे तीन आएगा, मतलब ये हो गया चालीस बटे तीन। चालीस बटे तीन का मतलब होता है तेरह एक बटे तीन, और तेरह एक बटे तीन का मतलब है तेरह मिनट, और एक बटे तीन का मतलब देखिए एक बटे तीन का मतलब क्या है, एक बटे तीन मतलब मिनट में है, तो अगर इससे साठ गुना करोगे तो कितना आ जाएगा, बीस सेकंड आ जाएगा। मतलब यही हुआ ना, तेरह मिनट और बीस सेकंड, यानी कि डी जो है इस सवाल का सही उत्तर है। ठीक, आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। फिर से हमने यहाँ पर रेशियो अप्रोच लगाया जब दूरी समान होती है उसका। अब देखिए अगला सवाल यहाँ पे आ चुका है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तीन संख्याओं का योगफल जो है वो 136 है। यदि पहले दूसरे के बीच का अनुपात दो अनुपात तीन है, दूसरे तीसरे का अनुपात पांच अनुपात तीन है, तो दूसरा नंबर क्या है ये हमें निकालना है। देखिए ये जो सवाल है अनुपात से लिया हुआ है, क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ हम अनुपात भी ले ही रहे हैं, हर एक सवाल में हम अनुपात लगा रहे हैं। और पहले वीडियो में हमने कुछ क्वेश्चन देखे थे, तो दो सवाल यहाँ पर भी देख लेते हैं। देखिए ए अनुपात बी और बी अनुपात सी, ये हमें पता है कि पहला और दूसरा संख्या दो अनुपात तीन है, कितना है? दो अनुपात तीन, और दूसरी और तीसरी संख्या पांच अनुपात तीन है। तो क्या हम ए अनुपात बी अनुपात सी निकाल सकते हैं? आपका जवाब होगा बिल्कुल निकाल सकते हैं जी। शॉर्ट ट्रिक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करिएगा दस आ जाएगा, फिर जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो बी आ जाएगा पंद्रह, और लास्ट में तीन और तीन को इस तरह से मल्टीप्लाई करेंगे नौ, और यही होता है ए बी सी का अनुपात। एक बार ए बी सी का अनुपात आ गया तो हमें, हमें तो बी पूछ रहा है ना, तो दूसरी नंबर यानी बीच की नंबर जो है बी है उसे हमें निकालना था, तो बी का वैल्यू जो है वो है पंद्रह, और बटे में क्या आ जाएगा पंद्रह प्लस दस होता है पच्चीस, प्लस नौ करोगे चौंतीस, थर्टी फोर, और गुणे में आ जाएगा भाई यहाँ पर पूरा योगफल है एक सौ वन थर्टी सिक्स। अब अगर हम इसको इससे काटते हैं तो कटेगा चार बार, चार गुणे पंद्रह होता है साठ, मतलब बी का मान आ गया हमारे पास साठ। ठीक है, आशा करता हूं कि ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, आसान सही सवाल है। एक और सवाल लेते हैं रेशियो पर, अनुपात पे। ठीक है, एक और सवाल यहां पर आया हुआ है, इसको हल करने की कोशिश करते हैं। दो हजार चार सौ तीस रुपए की राशि को ए बी सी में विभाजित किया जाता है ताकि यदि उनके शेयरों में क्रमशः पांच, दस और पंद्रह रुपए की कमी आती है तो शेष जो होता है वो तीन, चार और पांच के अनुपात में होता है। फिर बी के हिस्से में कितना था यह हमें ज्ञात करना है। देखिए बात समझिए, हमको बहुत ही आसान सा सवाल है। ए, बी और सी, इनको कुल मिला के हमें कितना देना था? आपका जवाब होगा भाई रुपए में दो हजार चार सौ तीस रुपए देना था। अब यहां बोला गया कि इनके शेयर में पहले वाले के शेयर में हमने पांच रुपया कम कर दिया भाई, दूसरे वाले में हमने कितना कम कर दिया रुपए में? आपका जवाब होगा कि दस रुपया कम कर दिया भाई। और तीसरे वाले में हमने कितना कम कर दिया? आपका जवाब होगा पंद्रह रुपए कम कर दिया भाई। और कम करने के बाद क्या हुआ, इनका अनुपात आ गया तीन अनुपात चार अनुपात पांच में, यही अनुपात दिया हुआ है। कम करने के बाद तीन, चार और पांच का अनुपात बन के आ गया। तो देखिए अगर हम यहाँ पर पांच रुपया कम कर रहे हैं, यहाँ पे दस रुपया, यहाँ पे पंद्रह रुपया, तो इन टोटल में कितना कम हो गया, पंद्रह प्लस दस होता है पच्चीस, पच्चीस में पांच जोड़ोगे मतलब कुल में हमने यहाँ पर तीस रुपया कम कर दिया। तो इसमें से हमने कितना तीस कम कर दिया तो बचा कितना, चौबीस सौ रुपया। चौबीस सौ रुपया बचा कि नहीं? आपका जवाब होगा बिल्कुल चौबीस सौ रुपया बचा हुआ है। तो अब हमसे पूछ रहा था कि बी के हिस्से में पहले कितना था, तो अब अगर यहां पर हम बी के हिस्से की बात करते हैं तो बी के हिस्से में चार आ रहा है और कुल हो गया तीन प्लस चार प्लस पांच जो कि हो गया बारह। बारह में गुणा कर देंगे चौबीस सौ, चौबीस सौ से अगर इसको बारह से काटेंगे तो आ जाएगा दो सौ, मतलब यहां पे कितना हो गया आठ सौ रुपया। मतलब देखिए यहां पर जो है आपका जो संख्या है इस दस रुपए को काम कम करने के बाद आठ सौ बना है, मतलब पहले कितना रहा होगा, दस रुपए कम करने के बाद आठ सौ बना, मतलब पहले तो आठ सौ दस रहा होगा। तो यही इसका उत्तर हो जाएगा कि पहले जो बी के हिस्से में था वो था आठ सौ दस रुपया। आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए दसवें नंबर का सवाल आ चुका है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिए क्या पूछ रहा है, दो पाइप है जिनका क्रमशः बीस घंटे चौबीस घंटे में मिलाकर ये लोग टैंक फिल करते हैं। एक निकास पाइप है जो कि तीन गैलन खाली करता है, प्रति मिनट तीन गैलन खाली करता है।
एक साथ अगर काम करने पर इन्हें 15 मिनट लगते हैं टैंक भरने में, यानी तीनों के तीनों टैंक को खोल दिया जाए तो 15 मिनट लगेंगे। अब दे, दे रहा है कि टैंक की क्षमता क्या है, ये हमें ज्ञात करना। देखिए भाई, इसको सॉल्व करने के लिए एक बात तो हमें पता है कि यहाँ से जो आयतन होता है वो होता है पाइप की दक्षता गुणे समय। तो अगर हम समय से शुरुआत करते हैं तो हमें मिनटों में समय दिया हुआ है, मिनटों में हमें समय दिया हुआ है कि ए और बी जो है कितना कितना 20 और 24 दिया ना, 20 मिनट और 24 मिनट में इस टंकी को भरते हैं। तो आयतन की अगर हम बात करें, आयतन मतलब कि वॉल्यूम, ठीक है, आयतन की यदि हम बात करें तो इसका एलसीएम हो जाएगा। लेकिन एक और बात है कि यहाँ पर तीनों एक साथ 15 मिनट में भरते हैं, तो यहाँ पर ए और बी तो भरने वाले पाइप है, लेकिन एक खाली करने वाला निकास पाइप है, तो यहाँ पर माइनस लिखना मत भूलिएगा, तो 15 मिनट लगते हैं। तो इन तीनों का एलसीएम हो जाएगा 120। अब यहाँ से यदि हम दक्षता की बात करते हैं, दक्षता यानी एफिशिएंसी, और गुणे समय जो होता है वॉल्यूम होता है, तो यहाँ से दक्षता हो जाएगी वॉल्यूम बटे समय, इसलिए हम यहाँ एलसीएम लेते हैं 120। अब यहाँ से 120 बटे 20 करेंगे तो आ जाएगा 6, ये हो गई ए की दक्षता। 120 बटे बटे 24 करोगे तो आ जाएगी 5, ये हो जाएगी बी की दक्षता। और यहाँ पर A plus B minus C की जो दक्षता है ये आप जानते हैं 15 से विभाजित करोगे 8 आ जाएगा। तो एक बात तो समझ में आ गई कि C की दक्षता हम निकाल सकते हैं, ठीक है। इसको हमने माना था इतने यूनिट है और ये मिनट में है, तो मान लेते हैं कि जो एफिशिएंसी आ रही है ये इतने यूनिट में है, ठीक है, यूनिट प्रति मिनट में आ रही है, ठीक है, प्रति मिनट में। तो अगर हम यहाँ से देखें कि ए और बी की कुल जो दक्षता है वो 11 की है, मतलब ए प्लस बी 11 हो गया माइनस सी बटे आठ, तो सी बराबर 3 यूनिट प्रति मिनट है। अब देखिए सवाल में दिया हुआ है कि सी जो है वो 3 गैलन प्रति मिनट खाली करता है। कहने का मतलब यहाँ पर एक यूनिट बराबर एक गैलन हुआ कि नहीं, एक यूनिट बराबर एक गैलन हुआ कि नहीं। अब यहाँ पर 120 यूनिट है तो 120 मतलब कितना हो जाएगा, 120 गैलन हो जाएगा। 120 मतलब 120 गैलन हो जाएगा। सी जो है इस सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ग्यारहवां सवाल देखेंगे। अगला सवाल देखिए यहाँ पे आ चुका है, ए और बी मिलकर टी दिनों में एक कार्य को करते हैं। ए अकेले टी प्लस तीन दिनों में करता है, बी अकेले इसको टी प्लस बारह दिनों में पूरा करता है। टी क्या है हमें निकालना है। देखिए जो तरीका अब तक हम न, आ, अपना रहे हैं उस तरीके से आप करने जाएंगे आपका समय काफी बर्बाद होगा। इसका डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक आप लिख कर रखिए। जब भी इस तरह का सवाल आ गया जिसमें दो व्यक्तियों का करने, एक साथ कार्य करने का समय दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, दूसरा व्यक्ति उस समय से कुछ ज्यादा टाइम के लिए ले रहा है, जैसे कि तीन दिन ज्यादा ले रहा है यहाँ पर, और दूसरा व्यक्ति जो है वो बारह दिन ज्यादा ले रहा है, तो डायरेक्टली हम बता रहे हैं कि टाइम जो होता है टी बराबर होता है स्क्वायर रूट ऑफ तीन गुणे बारह, मतलब ये जो दो संख्या है इन दोनों को गुणा करके उसका आप वर्गमूल ले लीजिए, यानी कि छत्तीस का वर्गमूल और छत्तीस का वर्गमूल होता है छह, मतलब टी बराबर छह दिन हो जाएगा। यदि ये पूछता कि ए कितने समय में कर रहा है तो टी प्लस तीन आपका उत्तर होता नौ दिन में, और बी अकेले इस कार्य को कितने दिन में कर रहा है तो टी प्लस यानी छह प्लस बारह अट्ठारह दिन में आ जाता है। इस तरह से आप ए और बी का भी समय निकाल सकते हैं, लेकिन दोनों मिलकर कितने समय में कर रहे हैं वो हो जाएगा तीन गुणे बारह का गुणनफल का आप वर्गमूल निकाल लीजिए तो ये हो जाएगा भाई छह दिन। ठीक, आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। अगला सवाल देखिए, ठहराव को छोड़कर एक बस की गति जो है वो चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की है और ठहराव सहित जो है वो पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटे है, तो वह बस कितना मिनट रुकती है एक घंटे में? ठीक है, प्रति घंटे कितना आ, मिनट रुकती है? तो देखिए इसका डायरेक्ट आप फॉर्मूला नोट कर लीजिए कि प्रतीक्षा का जो समय होता है मिनट प्रति घंटे में होता है साठ गुणे एक माइनस गति जो होती है ठहराव सहित बटे में आ जाएगा गति ठहराव छोड़कर। तो देखिए इसको एक लाइन में हम यहाँ से सॉल्व करते हैं, साठ ये होता है मिनट में, तो एक माइनस गति जो है ठहराव सहित जो गति है वो है पैंतालीस की, फोर्टी फाइव की, और दूसरी वाली है वो फिफ्टी फोर की। मतलब बस जब चल रही है, बस जब चल रही है वो कितने पे चल रही है, वो चौवन पे चल रही है, लेकिन कहीं कहीं पे वो रुक जाती है क्योंकि उसको बस स्टॉप पे रुकना होता है, अगर ट्रैफिक सिग्नल आ गया वहां रुकना पड़ता है, लेकिन जब भी, भी चलती है वो इस स्पीड से चलती है और इस रुकने के वजह से उसकी औसत चाल जो है वो कम हो जाती है क्योंकि यहाँ पर उसका समय बढ़ जाता है। तो वही समय जो बढ़ रहा है, कितने समय वो रुक रही है, उसी का फॉर्मूला ये डायरेक्ट है। देखिए ये आ जाएगा पांच बटे छह, नौ से काटने पर, तो ये हो गया साठ और ये एक माइनस पांच बटे छह, एक माइनस पांच बटे छह का मतलब क्या हुआ, एक बटे छह। तो अगर इसको काटेंगे तो आ जाएगा दस मिनट, ठीक है, दस मिनट, दस मिनट रुक रही है प्रति घंटे वह बस। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। तो अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर है, तीस, तेरहवां नंबर का सवाल है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। दोपहर ढाई बजे एक चोर ने एक कार चुराई और वह उसे चुराकर साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाता है। चोरी का पता चलते हैं दोपहर तीन बजे और आ, मालिक जो है दूसरी कार से पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चोर का पीछा करता है। वह चोर को कब पकड़ पाएगा? देखिए आसान सी बात है, बट हमको यहाँ पर ध्यान यह देना है कि सबसे पहले तो हमें ये पता है गति बराबर होता है स्पीड यानी कि दूरी बटे समय। तो अगर दूरी की हम बात करें, बताइए दूरी कितना हो जाएगा, दूरी बराबर हो जाएगा गति गुने गति गुने समय। तो देखिए अगर यहां पर ये चोर है ए, यहां पर ये ढाई बजे था, दोपहर के ढाई बजे, यहां से ये भागना चालू किया और ये बी पर पहुंच गया तीन बजे। अब तीन बजे यहां पर एक दूसरा जो मालिक है वो यहां से चालू होता है। तो अगर यहां से इसकी स्पीड कितनी है, साठ किलोमीटर प्रति घंटे की, ठीक है, और यहां पर इस आ, मालिक की स्पीड कितनी है, पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की।
एक बात आप समझिए कि कहीं ना कहीं अगर इसकी स्पीड ज्यादा है, मतलब ये ज्यादा गति से भाग रहा है, तो कहीं ना कहीं वो उसको पकड़ ही लेगा। तो आगे चल के कहीं ना कहीं एक ऐसा, ऐसा पॉइंट आएगा जहां पर ये डी पॉइंट पर मिलेंगे या सी पॉइंट पर, जो भी ले लीजिए, इस पॉइंट पर जाकर दोनों वहां पर मिलेंगे, क्योंकि ये ज्यादा तेजी से भाग रहा है और ये कम तेजी से भाग रहा है। तो अब एक चीज आपको समझना होगा कि बी से डी जाने में चोर को जो समय लगेगा और यहां से ए से डी जाने में जो तीन बजे के बाद समय लगेगा, ये दोनों समय बराबर होगा कि नहीं होगा। जितने समय में बी यहां से डी पर तक पहुंचेगा, चोर वहां तक पहुंचेगा, उतने समय में ए से ये यहां तक पहुंच जाएगा। तीन बजे के बाद की हम बात कर रहे हैं। तो देखिए अगर समय बराबर होता है, समान समय होता है, तो हमें तो पता है कि डिस्टेंस यानी दूरी बराबर है गति गुणे समय। तो अगर समय कांस्टेंट हो गया तो जो जितना तेजी से भागेगा वो उतना ही गति, अ, दूरी भी कवर करेगा। मतलब S one is to S two बराबर D one is to D two होता है। अब देखिए हम यहां पर करने क्या वाले हैं। सबसे पहली बात तो इस दूरी का पता कर लेते हैं, इस दूरी का पता हम कर लेते हैं। इस दूरी का पता कैसे करेंगे? देखिए यहां पर जो ढाई बजे से तीन बजे के बीच में कौन भाग रहा था? चोर भाग रहा था। तो चोर यहां पर जो डिस्टेंस कवर करेगा वो जाएगा चोर की गति गुणे समय, और समय देखिए क्योंकि दूरी होती है गति गुणे समय, तो यहाँ ढाई बजे से तीन बजे के बीच में आधा घंटा गुजर चुका है, मतलब चोर जो है तीस किलोमीटर भाग चुका होगा। मतलब ये जो ए से बी के बीच की दूरी है ये तीस किलोमीटर की है। बात समझ में आ गई? यहां से यहां तक तीस किलोमीटर की दूरी है। अब देखिए हमको ये पता है कि अनुपात जो होता है स्पीड और डिस्टेंस का वो सेम होता है। तो हमें ये पता है कि यहां से जो मालिक भाग रहा है एस ए अनुपात, यहां से जो चोर भाग रहा है एस बी, इनके स्पीड का अनुपात यानी गति का अनुपात है सेवेंटी फाइव रेशियो सिक्सटी। तो जो डिस्टेंस होगा ना, जो डिस्टेंस होगा इन दोनों का, यानी डिस्टेंस जो आ, मालिक भागेगा और डिस्टेंस जो चोर भागेगा वो भी कितना ही रहेगा। वो इसको काट देते हैं, देखिए आ जाएगा पंद्रह से काटने पर पांच अनुपात चार, तो ये भी पांच अनुपात चार ही होगा क्योंकि जो ज्यादा तेजी से भाग रहा है वो उतने ही दूरी कवर करेगा क्योंकि समय बराबर है यहां से। तो अब देखिए हमको पता है कि टाइम जो होता है वो लगेगा कितना, यहां से जो टाइम इसको यहां तक लगा वही टाइम हमें लगने वाला है। तो देखिए ये जो दूरी है ये पांच के बराबर है और ये जो दूरी है चार के बराबर है, दोनों के बीच जो अंतर आया वो आया एक का, और एक बराबर तीस किलोमीटर, मतलब इन दोनों के बीच जो दूरी है उसका अंतर एक है और एक बराबर तीस किलोमीटर। तो अब हम डिस्टेंस टाइम निकाल रहे हैं, समय निकाल रहे हैं कि ए को वहां तक पहुंचने में कितना समय लगेगा, तो वो जाएगा डिस्टेंस ऑफ ए बटे स्पीड ऑफ ए। देखिए अगर गति बराबर है दूरी बटे समय, तो समय बराबर हो जाएगा दूरी बटे गति। तो वही हम कर रहे हैं, डिस्टेंस जो ए का है बटे स्पीड यानी गति जो ए का है। तो ए की जो दूरी है वो है भाई पांच, तो अगर एक बराबर तीस है तो पांच बराबर गुणे तीस कर लीजिए, आ जाएगा 150 किलोमीटर की दूरी कवर करनी है कि नहीं, ए को 150 की दूरी कवर करनी है। और जो गति है वो गति कितने की है आप जानते हैं, 75 की स्पीड से भाग रहा है, 75 की गति से, तो इसको टोटल जो टाइम लग जाएगा ए को यानी मालिक को, वो हो जाएगा दो घंटे।
और दो घंटे कब से हम ले रहे हैं? तीन बजे से हम ले रहे हैं भाई। तीन बजे से कितना समय लगेगा? पांच, दो घंटे लगेंगे यानी पांच बज जाएंगे। आप चाहें तो यहां से भी समय निकाल लीजिए, तो यहां पर आपका समय आ जाएगा चार को इससे गुणा करोगे तो एक सौ बीस, एक सौ बीस बटे साठ, तो वहां से भी दो ही घंटे लगेंगे। कहीं से भी आप समय निकालिए उतना ही आना है, ठीक। चलिए अगला सवाल आ चुका है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिए चौदह नंबर का सवाल देखिए, एक सेकंड में एक कार बीस मीटर जाता है तो किलोमीटर प्रति घंटे में इसकी गति क्या है। तो दो छोटी छोटी बातें हमें पता होनी चाहिए। पहली बात यह है कि गति बराबर होती है दूरी बटे समय। तो जो इसकी गति है एस, ये हो जाएगी दूरी, मतलब ये 20 मीटर कवर कर रहा है, 20 मीटर बटे एक सेकेंड। तो ये जो गति है ना, ये है 20 मीटर प्रति सेकेंड में, प्रति सेकेंड में। लेकिन हमें जो गति चाहिए वो चाहिए भाई किलोमीटर प्रति घंटे में। तो आप जानते हैं कि एक मीटर प्रति सेकेंड जो होता है वो अट्ठारह बटे पांच किलोमीटर प्रति घंटे होती है, और एक किलोमीटर प्रति घंटे जो होती है वो होती है पांच बटे अट्ठारह मीटर पर सेकेंड। तो देखिए अगर हम इसको किलोमीटर प्रति घंटे में कवर करेंगे तो आ जाएगा बीस गुणे अट्ठारह बटे पांच करना पड़ेगा, पांच से कटेगा चार बार, और चार गुणे अट्ठारह होता है बहत्तर किलोमीटर, ठीक है, किलोमीटर प्रति घंटे। तो किलोमीटर प्रति घंटे में इसका बहत्तर जो है 72, ये सही उत्तर हो जाएगा, ठीक। आशा करता हूं कि समझ में आ गया होगा आपको। अब नाव और धारा के कुछ सवाल देखते हैं। आइए देखिए, पहला सवाल दिया हुआ है, एक घंटे में एक नाव धारा की दिशा में 11 किलोमीटर और धारा के खिलाफ 5 किलोमीटर जाती है, तो फिर पानी में नाव की गति क्या है। देखिए छोटी छोटी सी बात हमें पता रहनी चाहिए, ये सारी जो है ये अलग अलग गति है, ठीक है। यूएस मतलब धारा के विपरीत में जब नाव चलती है तो उसे हम यूएस कहते हैं। ये सारे के सारे क्या है, गतियां हैं। और गति बराबर क्या होती है, गति बराबर होती है दूरी बटे समय। तो पहली वाली गति जो है धारा की विपरीत दिशा में, दूसरी वाली जो है धारा की दिशा में डीएस, और एक्स का मतलब है शांत जल में धारा की गति और वाई का मतलब है धारा की गति। तो अगर हम एक्स का मान निकालना चाहते हैं तो एक्स का मान होता है डीएस प्लस यूएस बटे दो। तो डीएस क्या हम निकाल सकते हैं धारा की दिशा में? बिल्कुल निकाल सकते हैं, क्योंकि धारा की दिशा में ये 11 किलोमीटर जाता है एक घंटे में। तो डीएस बराबर हो गया दूरी बटे एक, मतलब ये हो गया 11 किलोमीटर प्रति घंटे, किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक है। दूसरी बात जो हमें पता है वो क्या है कि अगर अपस्ट्रीम जा रहा है, वापस आने में एक घंटे में केवल वो पांच ही किलोमीटर जा पाता है, तो पांच किलोमीटर प्रति एक घंटे में, तो पांच किलोमीटर प्रति घंटे की इसकी चाल हो गई, यानी गति हो गई। तो अगर x का मान निकालेंगे, x का मान यानी कि देखिए शांत जल में धारा की गति निकालनी थी हमें, नाव की चाल निकालनी थी, सॉरी शांत जल में नाव की चाल हमें निकालनी थी गति, तो ये होता है ds प्लस यूएस बटे दो, हो जाएगा ग्यारह प्लस पांच बटे दो, तो ये हो गया सोलह बटे दो, और सोलह बटे दो मतलब आठ।
आठ किलोमीटर प्रति घंटे, किलोमीटर प्रति घंटे इसकी चाल हो गई, गति हो गई, ठीक है। आशा करता हूं पहला सवाल क्लियर होगा, आसान सा सवाल ये। दूसरा सवाल यहां पर आ चुका है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यदि एक आदमी चार घंटे में अट्ठारह किलोमीटर धारा की दिशा में जाता है और बारह घंटे में धारा के खिलाफ लौटता है तो किलोमीटर प्रति घंटे में इसकी गति क्या है, ठीक है। किलोमीटर प्रति घंटे में धारा की गति हमें निकालनी है इस बार, ठीक है। तो धारा की गति होती है y, जो कि होता है ds माइनस यू एस बटे दो होता है, ठीक है। तो आइए इसको हल करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो एक आदमी जो है चार घंटे में अट्ठारह किलोमीटर जाता है धारा की दिशा में, धारा की दिशा में मतलब ds, तो अट्ठारह किलोमीटर बटे चार घंटे जो कि होता है साढ़े चार किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक है। दूसरी बात है अपस्ट्रीम, जब ये वापस आता है तो अट्ठारह घंटे अट्ठारह ही किलोमीटर कवर करना है, लेकिन अब उसको बारह घंटे लग जा रहे हैं क्योंकि धारा की विपरीत दिशा में जा रहा है। तो ये कितने से जाएगा, आपका जवाब होगा वन पॉइंट फाइव आ गया किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक। तो अब हमें निकालना था धारा की चाल जो कि होता है ds माइनस यू एस बटे दो, ठीक है, आखिर में लिखा हुआ है। तो ये हो जाएगा, बताइए भाई इन दोनों को माइनस करेंगे, four point five minus one point five बटे दो, तो ये हो गया तीन बटे दो जो कि होता है वन पॉइंट फाइव, यानी ये जो बी ऑप्शन है ये सही जवाब हो जाएगा इस सवाल का, ठीक है। आशा करता हूं कि ये अभी आपका क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सत्रह नंबर का सवाल आ चुका है भाई, इसको सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ दिया हुआ एक आदमी स्थिर पानी में पांच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तैर सकता है और धारा की गति एक किलोमीटर प्रति घंटे है। उसे एक स्थान जाकर तक तैर कर जाने में और वापस आने में जो है एक घंटे का समय लगता है, तो वह स्थान कितना दूर है ये हमें निकालना है, ठीक। तो ये सारी छोटी-छोटी बातें तो हमें पता ही रहनी चाहिए, लेकिन हमें एक और बात पता होनी चाहिए कि अगर गति बराबर होती है दूरी बटे समय, तो जो समय होता है वो होता है गति, अ, दूरी बटे गति। ये तो आपको पता ही होगा कि समय जो होता है वो होता है दूरी बटे, अ, गति। तो अगर एक व्यक्ति है वो ए से निकलता है और बी तक जाता है और बी से वापस यहां आता है। अब सपोज करिए कि धारा इस दिशा में बह रही है, तो धारा की जो गति है वो है एक किलोमीटर प्रति घंटे की, और यहां से जब व्यक्ति जाएगा तो वो अपने स्थिर, अ, जो उसका स्थिर जल में उसकी जो गति है उससे जाने की कोशिश तो करेगा, जो कि है वाई किलोमीटर प्रति घंटे, लेकिन, लेकिन आप देख पा रहे हैं क्योंकि धारा भी चल रही है तो यहां से उसका जो स्पीड होगा वो हो जाएगा यूएस अपस्ट्रीम, जो कि होता है एक्स माइनस वाई, जो कि हो जाएगा चार किलोमीटर प्रति घंटे। और जब यहां से वापस आने की चा-, आ, कोशिश करेगा तो वापस वो अपनी ही चाल से आने की कोशिश करेगा, अपनी गति से वो तैरेगा, लेकिन यहां पर उसको धारा का फायदा भी मिलेगा। तो यहां से उसकी जो स्पीड है, गति है, वो हो जाएगी ds, और ds जो होती है वो होती है एक्स प्लस वाई, मतलब पांच प्लस एक जो कि होता है छह, आ, किलोमीटर प्रति घंटे।
ठीक है, आशा करता हूं यहां तक आपको बातें समझ में आएंगी। अब देखिए टाइम जो उसको ए से बी जाने में लग रहा है प्लस टाइम जो उसको बी से ए आने में लग रहा है, ये कुल समय है एक घंटे का, एक घंटे का समय है। और हमें एक बात पता है भाई कि समय होता है डिस्टेंस यानी कि दूरी बटे उसकी गति। तो मान लेते हैं कि यहां से यहां तक जाने की जो दू, दूरी है उसको डी मान लेते हैं, तो यहां पर जो समय लगेगा वो डी बटे इसकी जो स्पीड थी वो थी चार, प्लस यहां से वापस आने में दूरी जो है वो है डी और उसकी जो गति है वो है छह, बराबर हो गया एक। क्या अब हम यहां से डी को मान निकाल सकते हैं? आपका जवाब होगा बिल्कुल निकाल सकते हैं भाई। उत्तर हो जाएगा यहां से चार और छह का एलसीएम ले लीजिए, बारह आ जाएगा, और यहां से आ जाएगा आपका three D plus two D. ठीक है, मतलब ये हो गया पांच डी बटे बारह बराबर एक, मतलब कि आपका जो डी है, डी बराबर हो गया बारह बटे पांच, जो कि होता है ढाई kilo, two point four, two point four kilometre. ठीक है, तो ये जो ए उत्तर है ये सही जवाब है इस सवाल का। ठीक, आशा करता हूं कि बहुत ही आपको समझ में आया होगा, अच्छा सा सवाल है ये। ठीक है, लेकिन बहुत ही सिंपल सिंपल सी बातें आपको पता होना चाहिए। धारा की विपरीत दिशा में क्या होता है, धारा की दिशा में जाने से क्या होता है, और समय, चाल और दूरी का आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो बाईसवें नंबर का सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। 200 मीटर और 150 मीटर की लंबाई वाली दो ट्रेन समानांतर ट्रैक्स पर समान दिशा में क्रमशः 40 किलोमीटर प्रति घंटे और 45 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है। ठीक है, गति से चल रही है। धीमी गति के चलने वाले ट्रेन को पार करने में तेज गति वाले ट्रेन को कितने समय लगेंगे, सेकंडों में हमें उत्तर निकालना है। तो छोटी-छोटी सी बातें हमें पता होना चाहिए कि सबसे पहली बात यहाँ पे दिया हुआ है कि ये दोनों जो ट्रेन है समानांतर ट्रैक पर समान दिशा में चल रहे हैं, समान दिशा में चल रहे हैं। तो जब भी कोई दो वस्तुएं समान दिशाओं में चलती हैं, इस तरह से जब समान दिशाओं में चल रही है, तो जो इनका गति होता है, सापेक्ष गति जो होती है वो हो जाती है भाई S one minus S two, जिसमें हम मानते हैं कि एस वन एस टू से बड़ा है। तो यहां पर इनकी जो गति हो जाएगी वो हो जाएगी 45 किलोमीटर प्रति घंटे माइनस 40, मतलब 5 किलोमीटर प्रति घंटे की हम मान लेते हैं कि इनकी चाल है यानी गति है। ठीक है, दूसरी बात हमें पता है कि ये जो गति होती है वो गति जो होती है वो होती है दूरी बटे समय, दूरी बटे समय होती है इनकी गति। ठीक है, तो अगर हम गति मान लेते हैं कि 5 किलोमीटर प्रति घंटे बराबर इनको जो दूरी कवर करनी है वो अपनी अपनी लंबाइयों को ही पार करना है, मतलब जो दूरी हो जाएगी वो हो जाएगी 200 मीटर प्लस 150 मीटर, मतलब ये कितना हो गया 350 मीटर इन्हें पार करना है। तो यहाँ पर दूरी जो है 350 मीटर है और पार करने का क्या हमें यहाँ पर समय निकालना ही तो था, यहाँ पर टी डाल देते हैं। ठीक है, मान लेते हैं कि ये सेकंड में है, तो देखिए हमने यहाँ पर बाएं तरफ लिख दिया 5 किलोमीटर प्रति घंटे और हमने यहाँ पर 350 मीटर बटे टी जो है इसको सेकंड में डाल दिया, तो दोनों दोनों तरफ हमारा जो यूनिट गड़बड़ा गया, तो हमें दोनों तरफ बराबर बराबर यूनिट लिखने होंगे। तो आप जानते हैं यहाँ पर हमें अट्ठारह बटे पांच गुणे करने पर ये मीटर पर सेकेंड जो है किलोमीटर पर आवर में बन जाता है।
पांच से काटिएगा तो यहाँ सत्तर आएगा और सत्तर को पांच से काटेंगे तो यहाँ आ जाएगा। तो चौदह गुने अट्ठारह का मतलब हो गया दो सौ बावन सेकेंड, ठीक है। मतलब उत्तर जो है इसका कौन सा ऑप्शन हो गया, ये वाला डी ऑप्शन, ठीक है, दो सौ बावन सेकेंड जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। आशा करता हूं कि ये आप सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगला सवाल देखते हैं। तो अगला सवाल यहाँ पे आ चुका है, एक सौ अस्सी मीटर का एक लंबी ट्रेन है जिसे दस दशमलव आठ सेकंड लगते हैं, दस दशमलव सात सेकंड आठ सेकंड लगते हैं विपरीत दिशा से चलने वाली दो सौ मीटर सत्तर मीटर लंबी वाली दूसरी ट्रेन को पार करने में। यदि पहले ट्रेन की जो गति है वो है साठ किलोमीटर प्रति घंटे, तो दूसरे की कितनी गति होगी ये हमें निकालना है। तो देखिए हमें यहाँ पर एक क्लू दे दिया कि विपरीत दिशाओं में दो गाड़ियां चल रही है। तो विपरीत दिशा का मतलब हमें जानते हैं कि अगर ऑपोजिट दिशा में दो गाड़ियां चल रही है तो इसका जो स्पीड हो जाता है वो S one plus S two हो जाता है, सापेक्ष स्पीड। तो पहले वाले का गति दिया हुआ है साठ किलोमीटर प्रति घंटे, तो मान लेते हैं कि पहले वाले की गति है साठ किलोमीटर गति प्रति घंटे, दूसरे वाले को हम एस मान लेते हैं और हमें ये, ये किलोमीटर प्रति घंटे में ही लेना पड़ेगा, तभी जाकर आप इसको साठ में जोड़ सकते हैं। और हमें दूसरी बात पता है कि गति बराबर होती है दूरी बटे उसकी समय, तो यहां पर लिखते हैं कि साठ प्लस एस, ठीक है, ये आपका किलोमीटर प्रति घंटे में हो गया, बराबर एक सौ अस्सी मीटर की ट्रेन पार कर रही है दो सौ सत्तर मीटर वाले ट्रेन को, तो दूरी जो हो जाएगी आपस में इन दोनों की दूरियों को पार करना होगा। अब इन दोनों की दूरी कंबाइन करोगे तो साढ़े चार सौ मीटर पार करना होगा और पार करने का समय दिया हुआ है दस दशमलव आठ सेकेंड। फिर से एक बार आप देख पा रहे हैं कि ये तो मीटर पर सेकेंड में और ये जो बाएं तरफ लिखा हुआ है किलोमीटर पर आवर में, तो यहां पर हम अट्ठारह बटे पांच गुणा कर लेते हैं, पांच से कटेगा नब्बे बार और अट्ठारह छह गुना करोगे तो यहाँ एक सौ आठ आता है, लेकिन ये तो दस दशमलव आठ है तो दशमलव छह हो जाएगा। छह नब्बे को पंद्रह बार काटता है, लेकिन ये तो शून्य दशमलव छह है तो यहाँ पर डेढ़ सौ बार काट देगा, वन फिफ्टी बार। तो साठ प्लस दूसरे वाले का जो स्पीड है ये है एक सौ पचास के बराबर, मतलब एस बराबर आ जाएगा नब्बे, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटे। ठीक, आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। ठीक, अगला सवाल देखते हैं। अब आयु संबंधी कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। ये पहला सवाल आ गया, रघु और नंदन की आयु क्रमशः छह अनुपात पांच के अनुपात में है। नौ वर्ष के बाद उनकी जो आयु है वो अनुपात हो जाती है नौ अनुपात आठ हो जाएगी। तो वर्तमान में उनकी आयु का अंतर क्या है? ठीक है, तो देखिए दो व्यक्ति है रघु और नंदन, वर्तमान में यानी प्लस जीरो वर्ष में, प्लस जीरो वर्ष में उनका जो अनुपात है वो कितना है, छह अनुपात पांच है। अब यहां से हम बढ़ा देते हैं समय को, नौ साल आगे हम चले जाते हैं और यहां पर उनका जो अनुपात है वो हो जाता है नौ अनुपात आठ। बात समझिए, अगर कोई भी दो व्यक्ति हमारे यहाँ पर दिए हुए हैं, दो व्यक्ति कौन कौन है, रघु और नंदन।
इनका जो अनुपात पहले छह अनुपात पांच था और आठ नौ अनुपात आठ है, तो इनके बीच का अंतर जो है वो समान होना चाहिए। यहाँ छह और पांच में एक का अंतर, नौ और आठ में एक का अंतर। ये इसलिए हो रहा है क्योंकि बात समझिए, अगर कोई व्यक्ति आज आपसे दो साल बड़ा है तो आज से दस साल पहले भी दो साल बड़ा होगा, आज से दस साल बाद भी दो साल बड़ा होगा। हमेशा जो अंतर होगा आप में और उस व्यक्ति में वो हमेशा सेम रहता है। तो अगर रघु और नंदन दो व्यक्ति है, इनके बीच में अगर एक का अंतर है तो यहां पर भी एक का ही अंतर आएगा। अब हम ये देखते हैं कि अगर यहाँ एक एक अंतर है मतलब अनुपात तो बराबर है, छह से बढ़ के यहाँ पर तीन यूनिट बढ़ गया, पांच से बढ़कर यहाँ पर भी तीन यूनिट बढ़ गया, और ये तीन बराबर यहाँ पर आप देख पा रहे हैं नौ, नौ साल बढ़ना, मतलब एक बराबर तीन साल। अगर एक बराबर तीन साल है तो इन दोनों के बीच का अंतर एक यूनिट था, एक बराबर तीन साल ही तो हुआ, मतलब तीन बरस जो है इनके आयु का अंतर जो है वो हो जाएगा तीन बरस। ठीक है, आशा करता हूं समझ में आया होगा। चाहे वो वर्तमान में पूछे, चाहे आप पहले ले लीजिए या बाद में ले लीजिए, हर जगह जो है अंतर तो समान ही रहता है। तो एक यूनिट बराबर तीन साल आएगा। चलिए उनतीसवें नंबर का सवाल आ चुका है, इसको सॉल्व करेंगे। देखिए दिया हुआ है ए और बी वर्तमान आयु में उनका जो अनुपात है आठ अनुपात नौ है। नौ वर्ष के बाद यह अनुपात जो हो जाता है वो हो जाता है उन्नीस और इक्कीस का हो जाता है। सी बी से तीन वर्ष छोटा है तो सी का वर्तमान आयु क्या है ज्ञात करिए। तो आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ए और बी दो व्यक्ति है, ठीक है, वर्तमान में यानी प्लस जीरो साल में इनका जो आयु का अनुपात है वो है आठ अनुपात नौ। फिर हम जाते हैं आगे, कितने आगे गए हम हम नौ साल आगे चले गए भाई। नौ साल आगे गए तो यहां पर इनका अनुपात आ गया भाई उन्नीस अनुपात इक्कीस। तो ए और बी का अनुपात नौ साल बाद हो गया उन्नीस अनुपात इक्कीस। तो अब हम देखेंगे भाई अंतर कितने का है। अंतर आप देखेंगे यहां पर दो का अंतर और यहां पर एक का अंतर, ये तो पॉसिबल नहीं है, तो यहां पर भी दो का अंतर करना पड़ेगा। तो इसमें दो गुना करना पड़ेगा, इसमें दो गुना करना मतलब इसमें भी दो गुना करना, इसमें भी दो गुना करना, मतलब कि हमारा जो अनुपात बन गया दो गुना करने के बाद वो अनुपात बन गया यहाँ पे सोलह अनुपात अट्ठारह। अब हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे सोलह से बढ़कर यहाँ पर भी दो का अंतर, यहाँ पर भी दो का अंतर, अब कोई गलती नहीं हो रही। तो सोलह से बढ़कर यहाँ पर तीन यूनिट बढ़ा, अट्ठारह से इक्कीस मतलब यहाँ भी तीन यूनिट बढ़ा, और यहाँ पर कुल नौ साल बढ़े, मतलब इसको अगर काट देंगे तो एक यूनिट बराबर तीन साल हो गया। अब हमें निकालना क्या है वो बताइए। हमें निकालना है सी की आयु, और सी जो है वर्तमान आयु में तीन वर्ष छोटा है बी से, तो वर्तमान में बी का आयु निकालना होगा। बी का आयु मतलब अट्ठारह, और हम वर्तमान की बात कर रहे हैं इसलिए हमें यहां वाला अट्ठारह लेना पड़ेगा, ना कि यहां वाला इक्कीस। तो वर्तमान में बी जो है वो अट्ठारह साल, अट्ठारह यूनिट है, एक यूनिट बराबर तीन साल, तो अट्ठारह मतलब तीन गुना कर दीजिए, फिफ्टी फोर बरस का हो गया बी। तो सी जो था, सी तो बी से तीन बरस और छोटा था, तो अगर बी चौवन वर्ष का है तो ये तीन वर्ष और छोटा होगा, यानी इक्यावन, इक्यावन वर्ष का जो है वो आपका सी हो जाएगा। ठीक, आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा और ये जो अप्रोच हम फॉलो कर रहे हैं वो भी आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक आखिरी सवाल और देखेंगे। तीसवें नंबर का सवाल है, आखिरी सवाल है इस वीडियो का। देखिए इसको सॉल्व करते हैं। दस साल पहले पिता की उम्र जो थी बेटे की उम्र की तीन गुना थी। दस साल बाद जो है पिता की उम्र जो है बेटे की दुगनी हो जाती है, तो वर्तमान में उनके आयु का अनुपात निकालना है। तो देखिए मान लेते हैं ये पिता है अनुपात बेटे की जो अनुपात है वो दस साल पहले की अगर हम बात करते हैं, दस बरस पहले, दस वर्ष पहले जो था वो माइनस ऑफ टेन ईयर्स हो जाएगा, यानी पास्ट में। तो पिता की उम्र जो है बेटे की तीन गुना है, मतलब बेटा अगर एक साल का है, एक अनुपात है, तो पिता जो हो जाएगा वो तीन अनुपात हो जाएगा, मतलब बेटे का अनुपात एक है तो पिता का अनुपात तीन हो जाएगा। अब हम आ जाते हैं दस वर्ष आगे, पिता अनुपात बेटे का जो अनुपात है दस वर्ष बाद, दस वर्षों के बाद कितना अनुपात दिया हुआ है आप देखेंगे यहां पर पिता और बेटे का जो अनुपात है वो दुगनी हो जाती है। ठीक है, पिता की उम्र दुगनी हो जाती है, मतलब बेटा अगर एक है तो पिता दो हो जाएंगे। लेकिन एक बात आपको देखनी है कि यहां पर अंतर एक है, यहां पर अंतर कितनी की है, दो की है, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है ना, हमारी अंतर हमेशा सेम होती है, तो यहां दो गुना करना पड़ेगा, यहां दो गुना करना मतलब इसमें भी दो गुना करना, इसमें भी दो गुना करना, मतलब यहां जो अनुपात है आपके दस वर्ष बाद की वो है चार अनुपात दो की। अब हम देखेंगे कि यहां से आपके तीन से बढ़कर एक यूनिट बढ़ा, एक से बढ़कर यहां पर भी एक यूनिट बढ़ा, और समय की अगर हम बात करते हैं तो ये दस वर्ष पहले से दस वर्ष आगे चला गया। दस वर्ष पहले से दस वर्ष आगे जाने का मतलब कुल बीस वर्ष आगे चला गया, मतलब ये जो बढ़ा ये आपका बीस वर्ष बढ़ गया। कितना बढ़ गया भाई, बीस वर्ष आगे चला गया। तो अगर एक यूनिट बराबर बीस वर्ष है, हमें ये निकालना था कि वर्तमान में उनके आयु का अनुपात कितना है। तो वर्तमान में आयु का अनुपात निकालना है तो या तो आप दस वर्ष पहले का अनुपात ले लीजिए या दस वर्ष बाद का अनुपात ले लीजिए, यानी चाहे तो आप चार अनुपात दो से कैलकुलेट कर सकते हो, चाहे तो आप तीन अनुपात एक से कैलकुलेट कर सकते हो। तो अगर यहाँ पे तीन अनुपात एक था तो तीन अनुपात एक का मतलब अगर एक यूनिट बराबर बीस है तो पिता का उम्र यहाँ पर हो जाएगा तीन, बीस गुना करोगे तो साठ वर्ष, और बेटे का उम्र जो हो जाएगा यहाँ पर एक में बीस गुना करोगे तो बीस वर्ष। तो ये तो है भाई दस वर्ष पहले का अनुपात था। अभी हम वर्तमान की बात कर रहे हैं, वर्तमान वर्तमान की अगर हम बात करें तो दस वर्ष पहले से वर्तमान में आओगे तो पिता अनुपात बेटे का जो आ, उम्र हो जाएगा, देखिए ये साठ वर्ष के थे तो दस वर्ष पहले थे, आज के डेट में सत्तर हो जाएंगे। बेटा अगर बीस साल था दस वर्ष पहले तो आज के आज के डेट में तीस वर्ष का हो जाएगा। तो अनुपात जो निकल के आ गया ये आ गया सात अनुपात तीन, सात अनुपात तीन। ठीक है, आशा करता हूं कि आपको ये समझ में आ गया होगा। ठीक, तो इस भाग तीन में हमने गणितीय योग्यता के कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक जैसे कि चाल समय दूरी, रेलगाड़ी संबंधी प्रश्न, नाव धारा, ठीक है, कार्य एवं समय, नल और टंकी, आयु संबंधी प्रश्न हमने यहाँ पर पूरे किए। तो FTR 3.0 की इस सीरीज में आपका तीसरा जो गणितीय योग्यता का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। कल मिलेंगे हम चौथे वीडियो में कुछ नए विषयों के साथ। इस वीडियो में यहीं पर ही हम यहाँ पर इसको स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए कंपटीशन Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।